गाइज आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिससे आप app hide kar sakte hain, app में lock Laga sakte hain, photo hide kar sakte hain, बहुत सारी चीजें आपको वहां पर देखने को मिलती है। आपको मैं Calculator app के बारे में बताने वाला हूं। अब दोस्तों किसी को पता भी नहीं चलता है कि आपने ये फोटो वीडियो कहाँ हाइड कर रखी है, किस ऐप से lock लगा रखा है, किसी भी ऐप में आप lock लगा सकते हैं, किस ऐप से लगा रखा है, सब कुछ आपको यहाँ पे पता चल जाता है, लेकिन आपके अलावा और किसी को पता नहीं चलता है। और वो सेटिंग्स में जाकर के आपका पासवर्ड पता होगा सेटिंग्स वाला, तो वो दोस्तों उसको ओपन करके भी यहाँ पे कुछ नहीं कर सकता।
तो गाइस सबसे पहले तो हम यहाँ पे प्ले स्टोर पे जाएंगे। प्ले स्टोर पे जाने के बाद में हमको यहाँ पे सर्च करना है, जो भी गाइज यहाँ पे रियल है वो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो हम यहाँ पे Calculator hide app ये हम सर्च करेंगे। जैसे ही हम सर्च करेंगे ये ऐप आपको इंस्टॉल कर लेना है, हाइड यू Calculator lock. तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया। अब ये गाइज यहाँ पे अभी इंस्टॉल हो जाएगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा। अब यहाँ पे मैं सब कुछ जो भी है आपके सामने रियल बता रहा हूँ गाइज। अभी ये यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल होने के बाद में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि आप किस तरीके से यहाँ पे बिना सेटिंग में जाए आप अपने ऐप पर lock लगा सकते हैं, कैसे ऐप को हाइड कर सकते हैं, कैसे यहाँ पे photo hide kar sakte hain, सब कुछ स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। video पसंद आए तो यहाँ पे चैनल को subscribe करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा। video को लाइक करके कमेंट बॉक्स में कोई प्यारा सा कमेंट आप कर दीजिएगा, जिससे हम मोटिवेट होते हैं और कुछ नहीं होता कमेंट से। अब यहाँ पे आपको ओपन पे क्लिक कर देना है। मैं यहाँ पे इस पर क्लिक कर दूंगा। क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पे आपको नीचे एग्री एंड कंटिन्यू का ऑप्शन दिखेगा, इस पे क्लिक करके ग्रांट पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे S allow access to manage all files, इस पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक किया। अब यहाँ पे गॉट इट पे क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पे अब गाइज आपको यहाँ पे पासवर्ड क्रिएट करने होंगे, तो मैं यहाँ पे जैसे कि कर लेता हूँ वन टू थ्री फोर, ये मैंने क्रिएट कर लिए। अब ये इक्वल टू के साइन पे क्लिक कर दूंगा। अब वापस से रिकन्फर्म करना है मुझे, तो यहाँ पे वन टू थ्री फोर इस पे क्लिक करके इक्वल टू पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे लिखा हुआ है क्रिएट ए फेमिलियर गेस्चर, मैं इस पे क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पे जैसे कि मैं ये पैटर्न यहाँ पे सेट कर देता हूँ और यहाँ पे कंफर्म कर देता हूँ। ये काम हो गया। यहाँ पे ऐड आता है, ऐड को हम यहाँ पे अभी स्किप कर देंगे। यहाँ पे पाँच सेकंड का ऐड आता है, तो मैं यहाँ पे इस पे क्लिक कर देता हूँ। ये यहाँ पे आप देखेंगे इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देता है। अब गाइज यहाँ पे करना क्या होता है, सिंपल सा मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे आप देखिए ऑप्शन दिखेगा Hide apps, इसके अलावा आप देखेंगे तो यहाँ पे ऐप लॉक का दिखेगा और यहाँ पे आपको क्लाउड स्टोरेज का भी दिखेगा यहाँ पे, और इसके अलावा ट्रेस का भी दिखेगा। तो ये बहुत सारे ऑप्शंस दिखते हैं, सेटिंग्स के दिखते हैं, फोटोज़ के दिखते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे app hide करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, मैंने यहाँ पे लॉक लगा लिया। यहाँ पे जैसे कि एयरटेल का ऐप है, इसको मैं हाइड करना चाहूँगा तो मैं यहाँ पे ऐप में जाऊँगा। यहाँ पे जो हमने पासवर्ड सेट किए थे वो मैं यहाँ पे डाल दूंगा वन टू थ्री फोर और यहाँ पे इक्वल टू के साइन पे क्लिक कर दूंगा, हाइड ऐप पे क्लिक कर दूंगा। इस पर क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद में अब यहाँ पे इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। अब मैं यहाँ पे एयरटेल का ये ऐप है, इसको हाइड करूँगा तो इस पर क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे क्लिक कर दिया, नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे आप देखिए इस टाइप का इंटरफेस दिखाई दे रहा है, एंटर पे यहाँ पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे मैं इसको कैलकुलेटर पे यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे जो हमारे यहाँ पे कैलकुलेटर का थीम वगैरह ये यहाँ पे हो जाएगा चेंज। तो मैं यहाँ पे ओके पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे अब हमको वापस कैलकुलेटर पे जाना पड़ेगा। मैं इस पे जाऊंगा, यहाँ पे गया वन टू थ्री फोर और इक्वल टू के साइन पे क्लिक कर दिया। यहाँ पे इस टाइप का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। ये ऐप यहाँ पे हाइड हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब आपको यहाँ पे एयरटेल का ऐप नहीं दिखेगा, आप देख सकते हैं। ए से आप देख लीजिए, ए के बाद में बी आ गया, यहाँ पे एयरटेल का कहीं ऐप दिखाई नहीं देगा। तो यहाँ पे ऐप इस तरीके से हाइड हो सकते हैं। अब मैं वापस इस ऐप में जाऊंगा कैलकुलेटर वाले में और यहाँ पे इक्वल टू के साइन पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे पासवर्ड डाल के जो हमने क्रिएट किए थे, यहाँ पे इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। ऐड आएगा, ऐड को मैं यहाँ पे स्किप कर दूंगा गाइज। यहाँ पे ऐड को हमको थोड़ा सा वेट करना होता है, यहाँ पे थोड़ा ऐड आता है गाइज, तो मैं यहाँ पे ऐड पे इस पे क्लिक करके यहाँ पे थोड़ा सा हम स्किप करना होगा यहाँ पे, और ये थोड़ा सा लॉन्ग आता है यहाँ पे ऐड, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे आप देखिए इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। अब मैं आपको फोटो बाद में हाइड करके दिखाऊंगा, इससे पहले यहाँ पे लॉक लगा करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे मेरे व्हाट्सअप पर लॉक नहीं लगा, चलो मैं दिखाई देता हूँ। यहाँ पे व्हाट्सअप ऐप पर जाऊँगा, ये व्हाट्सअप का ऐप रहा, इस पर जाऊँगा तो यहाँ पे आप देखिए ऐप में यहाँ पे लॉक नहीं लग रहा। अब मैं यहाँ पे कैलकुलेटर में जाऊँगा, यहाँ पे वापस से ऐड आ जाएगा, इसलिए मैं दिखाना नहीं चाह रहा था। यहाँ पे चलो ऐड नहीं आया। हम यहाँ पे ऐप लॉक पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे गाइज अब मैं यहाँ पे व्हाट्सअप पे लॉक लगाना चाहूँगा। यहाँ पे आप देखिए, इनको मैं यहाँ पे छोड़ देता हूँ, इनको व्हाट्सअप को यहाँ पे चूज कर लेता हूँ और यहाँ पे प्रोटेक्ट पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे मैं पैटर्न डाल देता हूँ, ये पैटर्न मैंने डाल दिया। अब यहाँ पे वापस से ये ही पैटर्न डाल देता हूँ। ये यहाँ पे अब परमिट पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे हमको परमिशन देनी पड़ेगी ना, तो मैं यहाँ पे परमिट पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे क्लिक किया, अब यहाँ पे कैलकुलेटर नॉट अलाउड लिखा हुआ है, इस पर मैं क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे इस पर क्लिक करूँगा, यहाँ पे फिर वापस ये परमिट करना होगा मुझे, तो यहाँ पे कैलकुलेटर पे क्लिक करके यहाँ पे परमिशन देनी पड़ेगी, तभी तो हम लॉक लगा पाएंगे। यहाँ पे परमिट पे क्लिक कर दिया, अलाउ पे क्लिक कर दूंगा, कन्फर्म पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे व्हाट्सअप पे लॉक लग चुका है। यहाँ पे आप क्रोम पे भी लगा सकते हैं, कॉन्टैक्ट पे भी लगा सकते हैं, तो मैं क्रोम पे लगाऊंगा, क्रोम पे भी लगा दिया। अब मैं आपको दिखा देता हूँ।
यहाँ पे मैं आपको प्रैक्टिकली दिखा रहा हूँ यहाँ पे फालतू के काम नहीं बता रहा हूँ। व्हाट्सअप पे जाएंगे तो यहाँ पे ये लॉक लगा हुआ है, यदि मैं यहाँ पे वो पैटर्न डालूंगा तो यहाँ पे लॉक खुल जाएगा। अब क्रोम पे भी दिखा देता हूँ, यहाँ पे मैं ये क्रोम ब्राउज़र पे जाऊँगा तो यहाँ पे भी लॉक लगा हुआ है, इस पे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे खुल जाएगा। अब गाइज किसी को पता नहीं चलता है ना यहाँ पे, अब किसी को क्या पता कि ये कैलकुलेटर में ये राज छुपा हुआ है। सब जानेंगे कि यहाँ पे सेटिंग्स में सब काम हो रहा है, लेकिन सेटिंग्स में तो हमने लॉक ही नहीं लगा रखा तो सेटिंग में कहाँ से होगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पे लोगों को बेवकूफ़ बना सकते हैं, आपका किसी को पता भी नहीं चलेगा। आपका जो मेन कैलकुलेटर ऐप है, बाय डिफ़ॉल्ट ऐप है, उसको आप हाइड कर दीजिएगा, बस हो गया काम आपका। तो इस तरीके से यहाँ पे आप app hide kar sakte hain, ऐप में lock Laga sakte hain. अब photo hide करके दिखा देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे गैलरी में जाऊँगा, सबसे पहले तो मैं यहाँ पे नीचे फ़ोटोज़ में जाता हूँ, तो कोई भी फ़ोटो मैं यहाँ पे चूज़ कर लूँगा। ऊपर एल्बम का ऑप्शन होगा तो एल्बम में मैं जाऊँगा। एल्बम में जाने के बाद में जैसे कि मैं कोई एक फ़ोटो, ये फ़ोटो है गाइज, इसको मैं यहाँ पे हाइड करना चाहूँगा। अभी आपको एल्बम में दिखाई दे रही है। अब मैं यहाँ पे उस ऐप में जाऊँगा, ये ऐप में गया, यहाँ पे मैंने पासवर्ड डाले, ये इक्वल टू पे क्लिक किया। अब यहाँ पे ऐड आएगा, वही ऐड की बड़ी प्रॉब्लम रहती है यहाँ पे, तो इस ऐड को हमको यहाँ पे थोड़ा सा हटाना होगा। यहाँ पे ऐड थोड़ा सा कभी-कभी तीस सेकंड का ऐड भी आ जाता है यहाँ पे, और कभी-कभी पाँच सेकंड का ही आता है। तो तीस यहाँ पे स्किप और नहीं होता यदि यहाँ पे लंबा ऐड आ जाता है तो। यहाँ पे अब इस तरीके से हमको स्किप करना होता है ये प्रोसेसिंग से। अब यहाँ पे मैं बैक में आ जाऊँगा, बैक में आ गया। अब यहाँ पे नीचे आपको यहाँ पे एल्बम का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे इस पे प्लस के आइकन पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे जैसे कि फ़ोटोज़ पे क्लिक कर दूंगा यहाँ पे। अब यहाँ से मैं फ़ोटो चूज़ कर लूँगा, जैसे कि ये फ़ोटो बोला था ना मैंने, इस पर क्लिक कर दूंगा, नीचे हाइड पे क्लिक कर दूंगा, यहाँ पे ये फ़ोटो हाइड हो जाएगी। आप देखिए ये हाइड हो गई है गाइस, ठीक है। अब हम यहाँ पे जाएंगे एल्बम में। यहाँ पे अब एल्बम में मैं जाता हूँ वापस से, ये एल्बम में गया, यहाँ पे आप देखिए वो फ़ोटो हाइड हो चुकी है। अब आपको हाइड मिलेगी दोस्तों। तो इस तरीके से आप यहाँ पे photo hide kar sakte hain. अब अनहाइड करके भी दिखा देता हूँ मैं। यहाँ पे कैलकुलेटर में जाऊँगा, यहाँ पे ये मैं पासवर्ड डाल दूंगा, इक्वल टू पे क्लिक कर दूंगा, वही ऐड आता है गाइस। यहाँ पे ऐड की बड़ी प्रॉब्लम रहती है थोड़ी सी, ये यहाँ पे डिसएडवांटेज है इसके, बाकी और सब कुछ इसमें बढ़िया है। ये थोड़ा सा ऐड वाली प्रॉब्लम है यहाँ पे। अब आप देखिए ऐड का यहाँ पे स्किप का आ गया, हम यहाँ पे इसको हटा देंगे, ये हट गया। तो सबसे पहले app hide किया उसको अनहाइड कर देते हैं। मैं यहाँ पे इस पर क्लिक करूँगा, यहाँ पे अनहाइड का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर दूंगा, यहाँ पे ये अनहाइड हो गया। अब बैक में आएंगे, बैक में यहाँ पे हम मैं इस पर क्लिक करूँगा ऐप लॉक पे, यहाँ पे इन पे क्लिक कर दूंगा, ये इनमें व्हाट्सअप क्रोम से यहाँ पे लॉक हट चुका है। अब फोटोज़ पे क्लिक करूँगा, इस पर क्लिक किया, अब इस पर क्लिक करूँगा, यहाँ पे नीचे आपको अनहाइड का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कर दूंगा और यहाँ पे ओरिजिनल पाथ पे क्लिक करके ओके पे क्लिक कर देना है। ये फोटो अनहाइड हो चुकी है। अब मैं इनको वापस दिखा भी देता हूँ आपको, जैसे कि यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे एयरटेल का ये ऐप रहा, व्हाट्सअप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लॉक नहीं लगा हुआ। अब हम यहाँ पे एल्बम में जाते हैं, एल्बम में जाएंगे तो आप देखेंगे वो फोटो हमको यहाँ पे दिखाई देगी, ये वो फोटो रही। तो इस तरीके से आप फोटो हाइड कर सकते हैं, अनहाइड कर सकते हैं। मैंने एक एक स्टेप क्लियरली बताया है। तो वीडियो पसंद आ गई हो ना तो एक बार शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस जरूर कर देना गाइस।